पटना विश्वविद्यालय के पीजी छात्र अमन कुमार लाल को अगवा कर हत्या के इरादे से की गई बेरहमी से पिटाई के खिलाफ बिहार प्रदेश छात्र राष्ट्रीय जनता दल द्वारा राज्यव्यापी विश्वविद्यालय बंद का आह्वान किया गया। इसी के तहत भागलपुर के तिलका मांझी विश्वविद्यालय में छात्र राजद ने विश्वविद्यालय को बंद कराया। विश्वविद्यालय अध्यक्ष लालू यादव के नेतृत्व में बी एन कॉलेज से शुरू हुए इस बंद के दौरान टी एन वी कॉलेज, स्नातकोत्तर विभागों और मारवाड़ी कॉलेज को बंद कराया गया। इसके बाद विश्वविद्यालय प्रशासनिक भवन को भी बंद कराते हुए सभी पदाधिकारियों और कर्मियों को बाहर निकाला गया। छात्रों पर हुए हमले से आंदोलनकारी छात्र बेहद आक्रोशित थे। छात्र राजद के अध्यक्ष लालू यादव ने इस घटना को लेकर राज्य सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि नीतीश कुमार की सरकार में अपराधी बेलगाम हो गए हैं। उन्होंने कहा कि पटना विश्वविद्यालय परिसर से दिन दहाड़े छात्र का अपहरण और हत्या का प्रयास अपराधियों के बढ़ते मनोबल को दर्शाता है।
बंद करवाए हैं। पटना यूनिवर्सिटी पटना के छात्र, पीजी का छात्र अमन कुमार लाल जी के साथ जो बेरहमी से पीटा गया, अगवानी करके जो उठा के लिया ले गया गुंडा को, आज तक अभी तक भी कोई ऐसा मुख्यमंत्री की ओर से या प्रशासन की ओर से कोई अपराधी पे कसा नहीं गया है, कोई अपराधी पे मतलब कि लगाम नहीं लगाया जा रहा है। छात्र के साथ बार बार ऐसे समस्या होते जा रहे हैं। मैं इस पे हम लोग जो है कि आगे जैसा हमारा रणनीति बनेगा फिर हम लोग को आंदोलन जारी रहेगा। टोटल मतलब बी एन कॉलेज से हम लोग स्टार्ट किए, टी एन बी बंद करवाए, फिर पूरे विभाग बंद कराए, पीजी विभाग, उसके बाद मारवाड़ी कॉलेज यूनिवर्सिटी बंद करवाते हुए हम लोग यहाँ पे आगे का रणनीति जैसा हमारा पार्टी रणनीति लेंगे वैसा हम लोग रणनीति करेंगे काम।
भागलपुर जिले के जगदीशपुर थाना क्षेत्र में दुर्गा पूजा के मद्देनजर सोमवार को पुलिस ने फ्लैग मार्च का आयोजन किया। इस फ्लैग मार्च का उद्देश्य दुर्गा पूजा के दौरान शांति और कानून व्यवस्था बनाए रखना था। फ्लैग मार्च जगदीशपुर बाजार, दादाटोला, फतेहपुर, चांदपुर, भवानीपुर, देसरी, तगेपुर और वादे हसनपुर सहित कई इलाकों में निकाला गया। थाना अध्यक्ष सब इंस्पेक्टर गणेश कुमार ने बताया कि फ्लैग मार्च के दौरान स्थानीय नागरिकों से अपील की गई वे नवरात्रा और दुर्गा पूजा के दौरान शांति और सौहार्द बनाए रखे। इस तरह की पहल का उद्देश्य किसी भी अप्रिय घटना को रोकना और इलाके में सामुदायिक सौहार्द को बढ़ावा देना है। भागलपुर में नवरात्रि के दौरान देवी दुर्गा की उपासना और दुर्गा सप्तशती के पाठ से आध्यात्मिक जागरूकता बढ़ाने का विशेष महत्व है। इस दौरान शक्ति और प्रकृति की पूजा से वातावरण शुद्ध होता है और यह स्वर विज्ञान का हिस्सा माना जाता है। नवरात्रि के व्रत रखने से न केवल पाचन तंत्र मजबूत होता है बल्कि इम्यूनिटी भी बेहतर होती है। इसके अलावा व्रत के दौरान खान पान में सावधानी बरतने से मौसमी बीमारियों से भी बचा जा सकता है। भागलपुर के ओंकार बाबा पिछले ग्यारह वर्षों से केवल गंगा जल पर निर्भर रहकर नवरात्रि में उपवास और पूजा करते आ रहे हैं। वहीं रिटायर्ड फौजी विजयकांत झा पिछले तेईस वर्षों से अनाज का त्याग कर शक्ति की देवी की भक्ति में लीन हैं। हालांकि डॉक्टर सुरेश प्रसाद का मानना है कि आस्था का सम्मान तो जरूरी है, लेकिन शारीरिक जोखिम लेकर उपवास करना स्वास्थ्य के लिए सही नहीं है, खासकर मेडिकल साइंस के दृष्टिकोण से।
माता रानी के प्रति आस्था है, इसीलिए आज हम कलश रखे।
वो आस्था के कारण। तो कब स्थापित किया इसको?
ये हो गया तीन तारीख को,
तीन दिन कब से करते चले आ रहे हैं आप लोग?
पिछले साल से कर रहे हैं।
का उपासना गंगा जल पी के हो रहा है, ये कितने साल से हो रहा है?
करीब ग्यारह साल से।
ये प्रेरणा कहाँ से मिली?
इसको दैविक कृपा कह लीजिए। कर्म करते करते एक प्रेरणा हुई, उसी उसी से एक प्रेरणा अंदर से जागृति आई कि ऐसा करना चाहिए और इससे हमको लगता क्या है मेरे लिए ज़्यादा हितकर होगा।
शरीर पे असर नहीं?
कोई असर नहीं सर।
कैसे, कहाँ से लाता है?
गंगा जी से आता है सर, उसको रिफाइन किया जाता है, ला करके फिल्टराइज कर लेते हैं। क्योंकि गंगा की क्या अवस्था है ये आप भी जान रहे हैं।
कितना लीटर पीना पड़ता है?
करीब करीब पाँच से छः लीटर।
बाकी और कुछ नहीं खाता?
नहीं, कोई से कुछ नहीं।
हाँ, दो हज़ार एक से हम जो है नमक अनाज का सेवन नहीं करते हैं। फल, दही, दूध, पेड़ा, इसी पर जो है हमारा जो है दिनचर्या है।
तो वहाँ क्या कहेंगे आप?
हमारा देखिए अपना मानना है कि भगवती के मंत्र में स्पष्ट लिखा हुआ है, या देवी सर्वभूतेषु क्षुधा रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। यदि तुमको भूख लगता है तो उसमें मैं ही हूँ। तो आदमी जो है अपना भूख मार के पूजा करता है, वो अच्छा नहीं है। आप।
जाहिर सी बात है कि यह तो धर्म से और आस्था से जुड़ी हुई चीज़ें हैं।
लेकिन ये
हेल्थ इसमें इग्नोर होता है। जब इतना इतना घंटे तक आदमी उपवास करेगा, बॉडी को कैलोरी नहीं जाएगा, बॉडी को प्रॉपर हाइड्रेशन नहीं मिलेगा, तो उसकी फिजियोलॉजी फिजियोलॉजी निश्चित रूप से थोड़ी डिरेंज हो जाती है। तो मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से यह ठीक रूटीन नहीं है। इसमें शरीर का हाइड्रेशन लेवल कम होता है, शुगर लेवल भी कम होता है। और आजकल अगर हम हम लोग का देश तो माने डायबिटीज़ और इस तरह की बीमारियों का एक हब बनते जा रहा है। इसमें बगैर मेडिकल कॉशन के यूं ही कर लेना, हमको लगता है ये अपनी ज़िंदगी पर रिस्क लेना है।
bhagalpur में दुर्गा पूजा के अवसर पर सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए जिला प्रशासन के साथ साथ अग्निशमन विभाग भी अलर्ट मोड पर है। अग्निशमन विभाग ने शहर के दस प्रमुख स्थानों को हॉटस्पॉट के रूप में चिन्हित कर चौबीस घंटे अग्निशमन कर्मियों की तैनाती की है। विभाग ने water tender, foam tender, rescue tender और मिक्स टेक्नोलॉजी की चार बड़ी गाड़ियों को रिजर्व में रखा है। इसके अलावा कंट्रोल रूम में भी कर्मियों को चौबीस घंटे सक्रिय रहने का निर्देश दिया गया है। फायर ऑफिसर नागेंद्र उपाध्याय ने पूजा आयोजकों और जनता से त्यौहार को सावधानी पूर्वक मनाने की अपील करते हुए किसी भी आगजनी की घटना पर तुरंत टोल फ्री नंबर एक सौ दो, एक एक दो या दिए गए मोबाइल नंबरों पर सूचित करने का आग्रह किया है। इसके साथ ही विभाग ने शहर के चौवालीस पूजा पंडालों का निरीक्षण कर अग्निशमन नियमावली के तहत दिशा निर्देश जारी किए हैं। अग्निशमन दल ने दुर्गा पूजा के पूर्व मॉक ड्रिल की तैयारियां भी पूरी कर ली है। पूजा समितियों को निर्देश दिए गए हैं कि वे पंडालों का निर्माण अग्निरोधक कपड़ों से करें और पंडालों में पर्याप्त मात्रा में पानी और अग्निशमन यंत्र रखें। साथ ही पंडालों में की गई विद्युत वायरिंग की जांच योग्य तकनीशियन से कराने और किसी भी कटे हुए तार को ठीक करने का भी निर्देश दिया गया है।
तो मुख्यालय के निर्देशानुसार जिले के चौवालीस पंडालों का निरीक्षण कर अग्निशामक सेवा नियमावली के तहत सुझाव पत्र दिया जा चुका है और अब दूसरे फेज में जिन पंडालों को सुझाव दिया गया है उसका अनुपालन वो किए हैं या नहीं किए हैं, उसका निरीक्षण कार्य चल रहा है। सभी पंडाल निर्माताओं को निर्देश दिया गया है कि आप अग्निरोधक घोल से तैयार किए हुए कपड़े से पंडाल का निर्माण करें ताकि किसी तरह के अग्निकांड होने की संभावना नहीं हो। तथा साथ ही सभी को निर्देश दिया गया है कि कम से कम दो ड्राम पानी आवश्यकता अनुसार फायर एक्सटिंग्विशर अपने पंडाल में रखें तथा जो भी वायरिंग किया गया है उसको सक्षम तकनीशियन से जांच करा लें, कहीं लूज वायर नहीं हो, अगर कहीं जो ज्वाइंट हुआ है तो उसको टेपिंग किया जाए। और दुर्गा पूजा को देखते हुए दस स्थानों को हॉट स्पॉट बनाया गया है जहां पर मेरी गाड़ी तैयारी हालत में रहेगी। फायर स्टेशन में भी हम लोग अलर्ट मोड में हैं। क्यू आर टी टीम का गठन कर दिया गया है। किसी तरह का कोई घटना दुर्घटना होती है तो हम लोग क्विक रिस्पांस लेंगे और किसी भी घटना से निपटने के लिए हम लोग पूर्ण रूप से तैयार हैं।
bhagalpur से हैं और घर बनवाने, घर खरीदने या बेचने के बारे में सोच रहे हैं तो आपके लिए लेकर आया है बाबा सरकार construction and real estate company एक सुनहरा मौका, जहां आपको मिलता है अपने घर को नया two D three D design के साथ साथ अपना पसंदीदा डिजाइन करवाने का मौका। जमीन का नक्शा से लेकर भवन निर्माण, इंटीरियर डेकोरेशन, फिनिशिंग जैसे टाइल, प्लम्बरिंग, इलेक्ट्रिकल, फर्नीचर इत्यादि सारा काम होता है। तो आज ही संपर्क करें बाबा सरकार कंस्ट्रक्शन।
And real estate company, S P Kothi, Tilka Manjhi, Bhagalpur. हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है seven five four five eight zero one four eight seven. दूसरा नंबर है nine three zero four six three zero one seven two.
Bhagalpur के बबरगंज थाना क्षेत्र मुगलपुरा में सामुदायिक भवन का उद्घाटन धूमधाम से किया गया। दरअसल इस भवन का उद्घाटन Bhagalpur D S P two Rakesh Kumar, Mujahidpur inspector और बबरगंज थाना अध्यक्ष रविशंकर सहित स्थानीय लोगों ने फीता काट कर किया। सामुदायिक भवन का निर्माण मुगलपुरा कमेटी के प्रयासों से संभव हुआ है। दरअसल इस भवन के निर्माण के बाद क्षेत्र के छोटे बच्चे को निःशुल्क कंप्यूटर शिक्षा प्रदान की जाएगी। यह स्थान पहले नशेड़ियों का अड्डा हुआ करता था, लेकिन स्थानीय लोगों के प्रयास से उन्हें वहां से खदेड़ दिया गया। सामुदायिक भवन के निर्माण से स्थानीय लोगों में उत्साह और खुशी का माहौल बना हुआ है।
और नशा मुक्ति को लेके हम लोग यहाँ पर उद्घाटन किए हैं। ये कि बहुत दिन से पंद्रह बरस से यहाँ पर जर्जर पड़ा हुआ था और बेमरम्मती था। हम लोग इसको अपने यूज में लेके यहाँ पर दिन दिन रात माने यहाँ पर एक अड्डा लगा हुआ रहता था। इसलिए हम लोग कमेटी वाले मुगलपुरे के सदर और सेक्रेटरी साहब पूरे अवाम मिलके हम लोग ये निर्णय लिए कि यहाँ पर एक अच्छा कोई पहल करें जिसमें आने वाले आने वाले बच्चे को कुछ राहत पहुँचे, यहाँ पर कोचिंग खुले, पढ़ाई लिखाई का सुविधा हो और अच्छा दिन देखे बच्चा।
है कि यहाँ पर एक बढ़ती और यहाँ नशा के खिलाफ यहाँ का स्थानीय लोगों द्वारा एक कमेटी का गठन किया गया है, जिसके लेकर द्वारा इनके द्वारा एक कमेटी का बनाया गया था, जिसका इनके द्वारा उद्घाटन कराया गया है। बहुत बहुत ही अच्छी लगा कि बहुत अच्छा लगा कि यहाँ के स्थानीय लोग काफ़ी नशा के खिलाफ जागरूक हो गए हैं, एक इसको एक अभियान के तहत लिए हुए हैं। इसके लिए इन लोग को बहुत शुक्रिया है।
bhagalpur पीरपैती के वाराहाट स्थित अष्टभुजी मां योगी वीर के दरबार में नवरात्र के अवसर पर मां संगीत सदन के बच्चों द्वारा मनमोहक डांडिया नृत्य का आयोजन किया गया। इस सांस्कृतिक कार्यक्रम की शुरुआत से पहले योगी वीर के पुजारी ने बच्चियों का पूजन किया और उन्हें तिलक लगाकर चुनरी भेंट की। कार्यक्रम का आयोजन स्काउट गाइड के प्रशिक्षक मुकेश आजाद द्वारा किया गया, जिसमें क्षेत्र के सैकड़ों लोग उपस्थित रहे और बच्चों के शानदार प्रदर्शन की सराहना की। मौके पर आचार्य उमाशंकर, आशीष कुमार, साहित्यकार हरेराम निराला, डॉक्टर योगेश कौशल, चंदन राज सहित कई प्रमुख लोग मौजूद थे।